के बीजों को मिलाकर परफेक्ट चिक्की, क्रंची, क्रिस्पी और टेस्टी चिक्की। कई तरह के seeds खाने से होते हैं गजब के फ़ायदे। पेट, दिल और हड्डियों से जुड़ी कई समस्याओं में फ़ायदेमंद होता है seeds खाने के। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आज हम बनाएंगे कई तरह के बीजों को मिलाकर परफेक्ट चिक्की, क्रंची, क्रिस्पी और टेस्टी चिक्की। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। अगर आप पहली बार चैनल पे हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। साथ में बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा, इससे मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले एक मोटे तले की बड़ी कढ़ाई को हम गर्म करेंगे गैस पर और एक बड़े बॉल हम भर के लेंगे मूंगफली। कच्ची मूंगफली को हम ड्राई रोस्ट करेंगे। उसके बाद इसका छिलका निकालने का बहुत ही आसान सा तरीका भी बताएंगे आपको इस वीडियो में। कच्ची मूंगफली को कढ़ाई में डालकर हम ड्राई रोस्ट करेंगे। धीमी आंच में चार से पाँच मिनट के लिए भूनेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखेंगे। धीमी आंच में ही चलाते हुए हमें इसे भूनना है ताकि ये जले नहीं और अच्छे से भून जाए। जब ये चटकने लगे, छिलका अपने आप उतरने लगे इस तरह से देखिए कढ़ाई में, तो हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम प्लेट में निकालेंगे। मूंगफली का छिलका निकालने का जो टेक्निक है ना, बहुत आसान है। अब हमें करना क्या है, छिलका निकालने के लिए सबसे पहले हम एक कपड़ा लेंगे। कोई सूती कपड़ा ले सकते हैं आप, दुपट्टा ले सकते हैं या फिर कोई रोटी रखने वाला कपड़ा ले सकते हैं। मैंने एक रोटी रखने वाले कपड़े में इसे ट्रांसफ़र कर लिया है मूंगफली को। अब कपड़े का कॉर्नर हम पकड़ लेंगे चारों तरफ से और इसको हाथों में इस तरह से लपेट लेंगे ताकि मूंगफली गिरे नहीं। गर्म मूंगफली को हम हाथों से इस तरह से रब करेंगे ताकि इसके छिलके निकल सके। इस तरह से हमें रगड़ते हुए छिलका निकालना है। बस दो से तीन मिनट लगेंगे, बहुत आसानी से बहुत जल्दी से सारा छिलका निकल जाएगा। आप चाहें तो इसे सूप में रखकर हाथों में कपड़ा लगाकर अच्छे से रगड़ कर छिलका निकाल सकते हैं, लेकिन इस तरह के जब छिलके निकालेंगे ना, आपको बहुत ही आसान लगेगा और बहुत ही अच्छा है ये। बहुत जल्दी से मूंगफली का छिलका निकल जाती है। बहुत आसान टेक्निक है मूंगफली के छिलका निकालने का। अब इसे हम सूप में डालेंगे और इसे फटक कर साफ़ कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने फटक कर छिलका साफ़ कर लिया है। आप देख सकते हैं ना मूंगफली कितनी अच्छे से साफ़ हो गई है। बहुत ही आसान टेक्निक है मूंगफली का छिलका निकालने का। बीच बीच में जो एक ही मूंगफली रह गई जिसमें छिलके नहीं निकले हैं, इसे इसी तरह से हम छोड़ देंगे, चिक्की बना लेंगे या फिर आप चाहें तो हाथों से मसल कर निकाल सकते हैं। अब इस मूंगफली को हम साइड में रख देंगे। जितने seeds हम लिए हैं ना, उसे भी ये ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो मैंने एक कटोरी भरकर सफ़ेद तिल लिए हैं। ये छिलका निकला हुआ तिल है, बहुत ही साफ़ होता है और खाने में बहुत ही अच्छा होता है तिल। तिल हमें ज़रूर खाना चाहिए, हमारे हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब सर्दियाँ आने वाली हैं तो ऐसे में इन सभी चीज़ों का यूज हमें करना चाहिए। तो मैंने कढ़ाई में डाल दिया है तिल और इसको भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ज़्यादा इसे नहीं भूनना है, बस हल्की सी गुलाबी होने तक और हल्की सी खुशबू आने तक भूनना है।
इस चिक्की को बनाने के लिए मैंने किसी भी तेल घी का इस्तेमाल नहीं किया है, बिना तेल घी के ही हम बनाएंगे इस चिक्की को। और जितने भी seeds लिए हैं ना, उसे भी हम सिर्फ ड्राई रोस्ट करेंगे बिना घी तेल के ही। कोई भी घी नहीं डालना है, ना तेल डालना है, इसी तरह से ड्राई रोस्ट करना है कढ़ाई में डालकर। अब मैंने यहाँ पर मूंगफली के बराबर सारे मिक्स seeds लिए हैं यहाँ पर एक बॉल भर के। तो उसमें तरबूज है, खरबूज है, खीरे का बीज है, कद्दू का बीज है और सूरजमुखी का बीज है। थोड़ी सी इसमें अलसी भी है। सारे seeds को मिलाकर मैंने एक बॉल भर के लिया है मूंगफली के बराबर। अब इसे कढ़ाई में डाल देंगे और इसे भी धीमी आंच में हम चलाते हुए भून लेंगे। तिल मैंने अलग से इसलिए भूना है कि तिल बहुत जल्दी से रोस्ट हो जाती है, जलने लगती है। तो तिल को मैंने पहले ही भून कर अलग कर लिया है। अब सारे बीजों को मिक्स करके मैं यहाँ पर कढ़ाई में भून लेती हूँ अच्छे से। धीमी आंच में भूनना है ताकि अच्छे से रोस्ट हो जाए। हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है, इसमें कोई घी तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। बीजों को भूनते समय गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखेंगे ताकि ये जले नहीं। हल्की सी गुलाबी होने तक, खुशबू आने तक इन बीजों को हम भून लेंगे। अब मिक्स seeds हमारे भुन गए हैं, इसे भी हम थाली में निकालेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो चलिए अब हम चिक्की बनाना शुरू करते हैं, लेकिन इसके लिए हमें गुड़ की आवश्यकता होगी। मैंने यहाँ पर दो से तीन भेली गुड़ लिए हैं, उसे छोटे टुकड़े में तोड़ लेंगे। अब आप चाहें तो इसको चीनी में बना सकते हैं, मिश्री में बना सकते हैं या फिर गुड़ में। मैं कहूँगी इसे गुड़ में बनाकर खाइए। गुड़ खाने से बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं, इसमें बहुत आयरन होता है, खून की कमी नहीं होती अगर आप गुड़ खाते हैं तो। अब छोटे टुकड़े में हम इसे तोड़ लेंगे ताकि गुड़ जल्दी से मेल्ट हो सके कढ़ाई में। जब तक हम गुड़ तोड़ रहे हैं ना, तब तक चलिए हम सनफ्लावर और कद्दू के बीजों के कुछ फ़ायदे जान लेते हैं। कद्दू और सनफ्लावर में vitamin A, C, E, potassium और फाइबर का रिच सोर्स होता है। दिल के मरीज़ हैं तो कद्दू के बीज काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, वजन घटाना चाहते हैं तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। कम कैलोरी और ज़्यादा फाइबर से भरपूर होते हैं कद्दू के बीज, सनफ्लावर के बीज। गुड़ मैंने तोड़ लिए हैं, कढ़ाई में डाल दिए हैं इस तरह से। इसे हम चलाते हुए मेल्ट करेंगे। थोड़ा सा इसमें दो चम्मच पानी डाल देंगे ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए और ये कढ़ाई जले नहीं, लगे नहीं। देखिए मैंने बहुत ज़रा सा पानी डाला है, दो से तीन चम्मच पानी डाल देंगे और इसे चलाते हुए मेल्ट कर लेंगे। गैस का फ्लेम धीमे ही रखेंगे क्योंकि जब तक ये मेल्ट नहीं होगा तब तक हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा रखना है। तो पानी बस थोड़ा सा डालना है ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो सके और इसे हम पका सकें। तरबूज के बीज में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए, बी, सी और आयरन के अलावा मैग्नीशियम और पोटेशियम भी पाया जाता है। खरबूजे के बीज में विटामिन ए और बीटा कैरोटीन आँखों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। ये बीज ब्रेन तक ऑक्सीजन का फ्लो बढ़ाने में मदद करती हैं। जब गुड़ अच्छे से पकने लगे, गाढ़ा हो जाए तो इसे एक कटोरी में पानी लेकर एक दो ड्रॉप डालकर हम चेक कर लेंगे।
जब गुड़ अच्छे से पक जाता है ना परफेक्ट चिक्की बनाने के लिए, तो गुड़ पानी में डालते ही एक जगह इकट्ठा हो जाता है, बिल्कुल चिपचिपाहट नहीं होती है। और जब कच्चा रहता है ना तो हाथों में चिपकने लगता है। देखिए मैंने चेक कर लिया, बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, इस तरह से पक गई है गुड़, बिल्कुल भी ये चिपक नहीं रहा हाथों में। तो अब ये तैयार है चिक्की बनाने के लिए। जब इसको हम तोड़ेंगे ठंडा करने के बाद ना कट की आवाज़ आनी चाहिए। जब कट की आवाज़ नहीं आ रही है गुड़ तो फिर समझ लीजिए अभी पका नहीं है, तो दो तीन मिनट हम इसे और पका लेंगे। मूंगफली हमें रोज़ एक या दो मुट्ठी ज़रूर खानी चाहिए। मूंगफली खाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। जैसे चिक्की बनाने के लिए गुड़ बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो जाएगा ना, इसमें फटाफट से सारे seeds हम डाल देंगे। मैंने यहाँ पर मूंगफली डाल दी है, seeds डाल दी हैं और तिल भी डाल दिए हैं। सारी चीज़ों को डाल देंगे अच्छे से। अब उसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे, सारी चीज़ों को मिलाना है अच्छे से। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब सारी चीज़ों को मिलाने के बाद आप चाहें तो थाली में इसे सेट कर सकते हैं। थाली में पहले घी लगाकर उसे ग्रीस कर लीजिए, उसके बाद इसे थाली में डाल सकते हैं। लेकिन मैंने घी लगाकर चॉपिंग बोर्ड को सेट करके पहले से रखा है, तो मैं चॉपिंग बोर्ड पर ही इसे सेट करूँगी ताकि बहुत ही अच्छे से चिक्की हमारी बन सके। पहले सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिलाने के बाद इसे चॉपिंग बोर्ड पे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो सारा मिश्रण हमारा कढ़ाई में है ना, अच्छे से संभाल के करना है। बहुत ही गर्म है ये, अगर ज़रा भी हाथ में लग जाएगा ना तो हाथ जल जाएगी। अब इस प्रोसेस को हमें फटाफट से करना है, जितनी जल्दी करेंगे ना उतना ही अच्छा, नहीं जल्दी से जम जाएगी तो हम इसे पतली चिक्की नहीं बना पाएंगे। तो देखिए पहले मैंने कलछी से इस तरह से चिपटा कर दिया, अच्छे से उसको सेट कर दिया। अब इसमें हम बेलन से अच्छे से इसे रोल करेंगे। बेलन से जब रोल करेंगे ना हम तो एकदम पतली से हमारी चिक्की बनेगी। बेलन में थोड़ा सा घी लगा लेंगे ताकि अच्छे से बेल सकें, जैसे रोटी बेलते हैं ना उसी तरह से सेप देते हुए बेलेंगे। चारों तरफ से इसे अच्छे से एक बराबर हम सेप देंगे और बेल लेंगे। मार्केट से महंगी महंगी चिक्की लाकर सभी लोग घर में खूब खाते हैं, एंजॉय करते हैं। आज मेरी जो चिक्की बनी है ना, ये मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी बनी है, एकदम क्रंची, क्रिस्पी और टेस्टी चिक्की बनी है। हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आज की मेरी चिक्की बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी बनेगी, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। मार्केट वाले कैसे बनाते हैं आपको खुद पता नहीं होता, उसमें क्या-क्या डालकर बना रहे हैं, कितनी सफाई है या नहीं है। घर में जब आप इस तरह से बनाएंगे ना, आपको खुद पता होता है कि आपने कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स इसमें डाले हैं, कैसे बनाए हैं। अब मैंने इसे अच्छे से रोल कर लिया है, देख सकते हैं ना कितनी पतली चिक्की बनी है। इसके ऊपर थोड़े से हम ड्राई रोस्ट तिल और seeds डाल देंगे ताकि देखने में अच्छी लगे। अब हाथ से मैंने इस तरह से टैप टैप कर दिए हैं, बेलन से भी एक बार बेल लेंगे इसे, seeds और तिल थोड़े से चिपक जाएंगे और देखने में बड़े ही अच्छे लगेंगे। तो तिल के फ़ायदे भी हम जान लेते हैं। तिल में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन ई भी पाया जाता है, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। स्किन व बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं सफ़ेद तिल।
अब चिक्की गरम में ही हम काट कर निशान बना देंगे, नहीं तो बाद में हमें काटने में आसानी नहीं होगी, जल्दी से कटेगी नहीं कड़क होने पर। तो हम जल्दी से ठंडा होने से पहले ही इसमें कट के निशान लगा देते हैं। या तो पिज़्ज़ा कटर ले लीजिए या फिर आप चाकू से काट लीजिए। जितनी छोटी साइज़ की आपको कट लगानी हो या बड़ी साइज़ की, जितनी भी साइज़ की आपको इसके टुकड़े चाहिए ना, उसी हिसाब से निशान लगा लीजिए। मूंगफली भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसमें मौजूद फाइबर और प्रोटीन वेट लॉस करने में मदद करती है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अधिक होती है, जो हमारे शरीर में कैंसर के कारक को कम करती है। और मूंगफली में मौजूद कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीज और कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर में ब्लड शुगर को नियंत्रित करता है। सेहत का खजाना है मूंगफली। खाने से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसे गर्मी में खाइए, सर्दी में खाइए, किसी भी समय आप खा सकते हैं मूंगफली। चिक्की को हम एकदम अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब एकदम से ठंडी हो जाएगी ना, तभी हम इसको निकाल कर एयर टाइट कंटेनर में भर के रखेंगे। लेकिन अभी मेरी ये चिक्की ठंडी नहीं हुई है, बहुत गर्म है, लेकिन फिर भी मैं इसे निकाल कर आपको दिखा दे रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से, कितनी पतली हमारी ये चिक्की बनी है और बिल्कुल परफेक्ट चिक्की बनी है। जैसे जैसे ठंडी होगी ना, वैसे वैसे ये क्रिस्पी होती जाएगी। एकदम कड़क चिक्की बनी है, लेकिन खाने में बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरह से क्रंची, क्रिस्पी और टेस्टी चिक्की बना सकते हैं घर में। देखिए मैंने इस तरह से तोड़कर सब अलग कर लिए हैं निकाल कर। अब इसके छोटे छोटे टुकड़े हम कर लेंगे। जब ठंडा हो जाएगा तब इसको हम एयर टाइट कंटेनर में भर के रख देंगे ताकि बच्चे भी खूब खा सकें आराम से। आप चाहें तो यहाँ पर इसके छोटे छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। ठंडा होने से पहले इसको काट लीजिए छोटे छोटे टुकड़े में, उसके बाद इसको डिब्बे में रखने में बड़ी आसानी होगी। तो इस तरह से ठंडा होने के बाद आप इसको एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए और एंजॉय करिए अपनी फैमिली के साथ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ना कितनी अच्छी चिक्की बनी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बनी है। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए अपनी फैमिली के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा भी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर कर लीजिएगा। पहली बार चैनल पे हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है। साथ में बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा, मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.